मश्खूर रियालिटी शो बिग बॉस ओटिटी अपने आखरी पड़ा उपर है 16 सितंबर को शो का फिनाले होने जा रहा है ऐसे में 12 सितंबर को संडे का वार में मूस जटाना शो से बाहर हो गई है साथियब घर में बिग बॉस ओटिटी की ट्रॉफी के लिए शमीदा शेती, राकिश बापर्ट, निशांत भर्ट, दिव्यागरवाल, प्रतीक सहचपाल और नेहा भसीन की बीच जंग होने वाली है मूस जटाना के घर से बेघर होने के बाद प्रतीक सहचपाल उन्हें अलविदा करते हुए फूट-फूट करो मौजुदा सभी सितारे आपस में फिनाले के लिए भिरते हुए नजर आ रहे हैं अब देखने वाली बात ये होगी कि बिग बॉस OTT में कौन बाजी माता है संडे का वॉर एपिसोड की शुरुवात में करण जोहर ने सभी घरवालों की क्लास लगाई इसके बाद MX तकाटक स्टास आशिका और अक्षे ने घरवालों के साथ मस्ती भी की पिरसिंगर निहा ककड और टोनी ककड ने सभी घरवालों का मनुरणजन किया साथ ही शो के होस्ट करण जोहर ने विनिंग ट्रॉफी की पहली जलग भी सभी को दिखाई मूस जटाना का असली नाम मुसकान जटाना है वो पेशे से एक सोशल मीडिया इंफ्लुएंसर है मुसकान जटाना ने भी इस बार बिग बॉस में हिस्सा लिया था और करण जोहर के सामने स्टेश पर निशान भट और प्रतीक सहचपाल को जोड़ी के रूप में चुना था लेकिन आखिरकार उनकी जोड़ी निशान भट के साथ बनी और इसके बाद मुसकान जटाना ने शो में काफी अच्छा परफॉर्म किया बताते कि मुसकान जटाना का नाम पहले से कहीं विवादों से भी जुड़ा हुआ है और अकसर सोशल मीडिया पर वो अपने वीडियोस को लेकर चर्चा में रहती है उनकी कहीं ऐसे वीडियोस हैं जिन्हें लेकर सोशल मीडिया पर काफी बवाल मचा हुआ है 20 साल के मसकान जटाना चंधीगड और मोहाली से तालुक रखती है सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस तबेल आइकन फोर मोर अपडेट्स